जय हिंद दोस्तों। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि वीडियो को भले ही आप लाइक ना करें, लेकिन ज्यादा से ज्यादा ग्रुपों में ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर जरूर कर दें, क्योंकि आधार को अपडेट करने की तारीख बिल्कुल नजदीक है, 14 मार्च 2024 अंतिम तिथि है। और मैं नहीं चाहता हूं दोस्तों कि 14 मार्च के बाद जो इसे अपडेट करेंगे उन्हें कुछ पैसा भुगतान करना पड़े, उनका फाइनेंशियल लॉस हो आधार को अपडेट करने के लिए। और ऐसी ही वीडियो दोस्तों मैंने एक पहले भी बनाई थी, जब मैंने बताया था आपको कि पैन और आधार को लिंक कर लीजिए, अन्यथा उस डेट के बाद आपको आधार और पैन को लिंक करने के लिए कुछ पैसे देने पड़ेंगे। और हुआ भी वह दोस्तों, आपको पता ही है कि अब आधार और पैन को लिंक करने के लिए एक हजार रुपए का चालान पड़ता है। और दोस्तों जब फ्री में चल रहे थे, जब हमने आपको बताया था तो कईयों ने नहीं किया, और जब फ्री चल रहे थे दोस्तों तो उस समय जो है मैंने खुद जो है कम से कम जो है 20-25 लोगों के, जो कि मेरे आसपास के लोग थे, उनका जो है आधार पैन अपडेट किया। और उसके बाद दोस्तों हजार रुपए का चालान भर के आपको जो है आधार पैन लिंक करना पड़ रहा है। तो उसी प्रकार अब जो है जो आधार अपडेट करने की प्रक्रिया है दोस्तों 14 मार्च तक फ्री है, इसलिए जो है आप कर लीजिए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए ताकि अन्य लोगों को भी किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो। और उसको किस प्रकार से अपडेट करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और हाँ, अगर आप 14 मार्च के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो फिर भी दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना, क्योंकि अंत में मैं उनके लिए भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दे करके जाऊंगा। और दोस्तों जो आधार अपडेट वाली बात है, तो आप सोच रहे हो कि आपको भी आधार अपडेट करने की जरूरत है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आपके आधार को बने हुए जो हैं 10 साल पूरे हो चुके हैं, या फिर जब आपने आधार बनाया था तो उसमें जो है आपने उचित या कंप्लीट दस, दस्तावेज अपने डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं कर करे थे, उसमें कुछ कमियां हैं एड्रेस में या किसी भी चीज में कुछ कमी है, या फिर जब आपने आधार बनाए थे, एनरोलमेंट किया था आधार के लिए, तो आपके जो है जो गार्जियन से आपको पता है बायोमेट्रिक भी लगवाते हैं, तो जो माइनर होते हैं उनका बन जाता है, लेकिन उनको भी अगर 10 साल हो चुके हैं, ऐसी हालत में आपको आधार अपडेट करना जरूरी है। और आज की वीडियो में मैं आपको मोबाइल के माध्यम से बताऊंगा, क्योंकि सभी के पास स्मार्टफोन है, आप खुद ही अपने स्मार्टफोन के जरिए जो है आधार को अपडेट कर सकते हैं, इसलिए मैंने मोबाइल के ऊपर ही इसे बनाया है। आप इसे देखिए और अपना आधार जल्दी से जल्दी अपने मोबाइल से ही अपडेट कर लीजिए।
तो दोस्तों आपने सबसे पहले गूगल क्रोम खोल लेना है मोबाइल पर और टाइप करना है my Aadhaar dot U I D I dot government dot in और इस प्रकार का आपका इंटरफेस आ जाएगा, welcome to my Aadhaar. तो दोस्तों आप यहाँ पर लॉगिन का बटन देख रहे होंगे, आप यहाँ पर लॉगिन करके भी जो है आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आप लॉगिन नहीं करना चाहते हैं तो आप थोड़ा नीचे बढ़िए, आप यहाँ, आपको यहाँ पर दिखेगा documents update और click here to upload proof of identity and proof of address और this service is free of cost. देखिए चौदह मार्च 2024 तक फ्री ऑफ कॉस्ट दिखा रहा है। तो आपने दोस्तों what to submit, how to submit, हालांकि दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दिया हुआ है कि क्या सबमिट करना है, कैसे सबमिट करना है, लेकिन मैं ऑलरेडी आपको वीडियो में बता रहा हूँ। तो गो टू सबमिट में आपने यहाँ पर जाना है। गो टू सबमिट में आप जैसे ही जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर एंटर आधार नंबर आएगा। आपने यहाँ पर जो है अपना आधार नंबर लिख देना है और उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने जो है यहाँ पर अपना आधार नंबर लिख दिया है। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा आएगा, तो जो कैप्चा है कैपिटल स्मॉल में कर देना है और उसे जो है आगे बढ़ जाना है। आपको ओटीपी आएगा, आपके मोबाइल में ओटीपी आएगा जो आधार के साथ में आपका लिंक है। तो यहाँ पर आपने अपना ओटीपी यहाँ पर डाल देना है और लॉगिन कर लेना है। अब आप देख रहे हैं कुछ लोगों के इस प्रकार से आएंगे कि your Aadhaar needs documents update, kindly click here to upload your proof of identity और प्रूफ ऑफ एड्रेस। और जिनके नहीं भी आएंगे दोस्तों, मैंने आपको शर्तें बताई दी हैं, किसी के इस प्रकार से आएंगे objective of documents update service. और यहाँ पर बताया गया है कि आपको आधार डेटाबेस में अपना लेटेस्ट प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और प्रूफ ऑफ एड्रेस अपडेट कर लेना है। और यदि आपको एड्रेस में अपडेट करना है तो यहाँ पर आप क्लिक here देख रहे हैं, आप इसको क्लिक कर सकते हैं। और this services is free of cost till 14 March 2024, आप इस चीज़ को देख ही रहे हैं। अगर आपको एड्रेस अपडेट नहीं करना है तो नेक्स्ट को आपने क्लिक कर देना है। आप जैसे ही नेक्स्ट को क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप इस प्रकार से यहाँ पे देख रहे हैं कि how it works. तो click here to upload your proof of identity and proof of address. और यहाँ पर यह भी लिखा है कि अगर आप डेमोग्राफिक डिटेल, नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर चेंज कराना चाह रहे हैं तो आधार सेंटर में जा सकते हैं। लेकिन अगर आप एड्रेस को अपडेट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक करके आप अपना एड्रेस चेंज कर सकते हैं। अगर आपने कुछ भी चेंज नहीं करना है तो आपने यहाँ पर नीचे नेक्स्ट के बटन पे आपने क्लिक कर देना है, तो आपका डेमोग्राफिक डिटेल आ जाएगा, आपका नाम, जेंडर और डेट ऑफ बर्थ। अगर आपको ये सारी चीज़ें सही लग रही हैं, आपका एड्रेस आपको सही लग रहा है दोस्तों, इसमें कुछ चेंज नहीं कराना है, तो आप यहाँ पर नीचे देख रहे होंगे I verify that the above details are correct, तो आपने इसको दोस्तों क्लिक कर देना है। फिर आप नीचे देख रहे हैं नेक्स्ट का बटन, तो आपने इसे जो है नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद इस प्रकार से आप देख रहे हैं।
दो एमबी से कम का डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करना है। जेपीजी, पीएनजी या पीडीएफ फॉर्मेट में आप इसको अपलोड कर सकते हैं। अब आप देखेंगे please upload proof of identity documents, तो select valid supporting document type अगर आप इसको क्लिक करेंगे दोस्तों तो इसमें आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स इसमें अपलोड करने हैं तो पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर आ जाएगी। चाहे आप इसमें जो है अपना E C H S, C G H S का जो भी है और मैरिज सर्टिफिकेट, और देखिए सारे पूरे डॉक्यूमेंट की लिस्ट दी हुई है, आप इसको देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पैन कार्ड जो है, जो है सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद जो है ओके कर दे रहा हूँ। आप कुछ भी कर सकते हैं जो डॉक्यूमेंट की लिस्ट में है। अब व्यू डिटेल आप यहाँ पर ओके करेंगे, कंटिन्यू टू अपलोड, और आपने जो है पहले से उसका पीडीएफ या जेपीजी फॉर्म में बना लेना है। और मैंने यहाँ पर बना हुआ है पैन कार्ड, तो मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया है। जब पूरा हरा हंड्रेड परसेंट आ जाता है इसका मतलब जो है वह दिखाएगा यहाँ पर, और वह अपलोड यहाँ पर हो चुका है। उसके बाद आपने नीचे जाना है दोस्तों, क्योंकि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी कर लिया है। अब आपने please upload proof of address, identity वाला अलग है, एड्रेस वाला दोस्तों अलग है। अब select valid supporting document type, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये सारी चीज़ें, चाहे पासबुक का आपका जो है फ्रंट की कॉपी हुई या फिर कई चीज़ें हैं दोस्तों जिसमें आपका एड्रेस मेंशन है, और इसमें इस लिस्ट में जो चीज़ भी है तो आप उसको अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो वाटर बिल भी आप कर सकते हैं, मैं वोटर आइडेंटिटी कार्ड यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप इसे ओके करना। इसके बाद जो है जैसे आप कर लेते हैं तो यहाँ पर जो है व्यू डिटेल में जाकर आप इसको अपलोड कर सकते हैं, कंटिन्यू टू अपलोड। और वापस जो है आप देख रहे हैं वोटर कार्ड, कार्ड भी जो है यहाँ पर अपलोड मैंने कर दिया है और यहाँ पर पूरा हरा हो चुका है, यानी कि बिल्कुल सही फॉर्मेट में आपने जो है इसको डॉक्यूमेंट को अपलोड किया है। तो यहाँ पर आपको कंसेंट देना पड़ेगा, जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा उसे वेरीफाई किया जा सकता है। तो आपने नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे दोस्तों तो please confirm your demographic detail, तो आपने कंफर्म कर लेना है कि वो बिल्कुल मैच कर रहे हैं आपके आधार के साथ में, और नेक्स्ट यहाँ पर कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप नेक्स्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा कि dear resident this service is free cost till, तो आपको 14 मार्च तक फ्री दिखाएगा। आपने इसे नेक्स्ट कर देना दोस्तों, और इस प्रकार से थोड़ा सा समय लेगा 15 सेकंड का, और आप देख रहे हैं हरा मार्क यहाँ पर आ गया है, यानी कि बिल्कुल सक्सेसफुली यहाँ पर अपलोड हो चुका है। डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट ऊपर सक्सेस दिखा रहा है, जो आपने जो भी कार्रवाई की है, तो आप यहाँ पर से जो है एक्नॉलेजमेंट को यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। और इस प्रकार का दोस्तों आपका एक्नॉलेजमेंट आएगा। अमाउंट पेड जीरो और सर्विस रिक्वेस्ट नंबर आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है। और इसके बाद अगर आपका स्टेटस जानना चाहें दोस्तों, डैशबोर्ड में आकर रिक्वेस्ट में जाकर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी वेरिफिकेशन स्टेज में जो है यह हो चुका है। अब वैलिडेशन स्टेज में जाएगा, जब कंप्लीटेड हो जाएगा दोस्तों, इसका मतलब आपका अपडेट आधार हो चुका है।
तो दोस्तों आपने देखा कि अपने आधार को आपने अपने मोबाइल से ही किस प्रकार से अपडेट कर लेना है। आप जो है अपने पीसी लैपटॉप के माध्यम से भी इसे अपडेट कर सकते हैं। आपको नहीं आ रहा है तो आप सीएससी में जाकर भी जो है या फिर जो है साइबर कैफे में जाकर भी इसे अपडेट कर सकते हैं। और दोस्तों जो 14 मार्च के बाद देख रहे हैं तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि हो सकता है इसका समय 14 मार्च के बाद भी जो है बढ़ जाए फ्री में इसे अपडेट करने के लिए। अगर ऐसा है तो दोस्तों आप जो हैं इसे फ्री में अपडेट कर लीजिए और समय पर कर लीजिए, क्योंकि एक पार्टिकुलर समय आपको मिला होगा, उस समय के अंदर इसे अपडेट कर लीजिए। अन्यथा जो आगे जो जब तक की भी डेट आपको मिली है उसके बाद जरूर कुछ ना कुछ जो है आपसे चार्ज लिया जाएगा आधार को अपडेट करने के लिए। इसी के साथ दोस्तों अपनी वीडियो समाप्त करता हूं, लेकिन आपसे आग्रह है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, किसी को भी शेयर करें। इसमें ऐसा नहीं है किसी की पार्टिकुलर व्यक्ति को शेयर करना है। आपके पास जितने भी ग्रुप हैं, व्हाट्सएप ग्रुप हैं, चाहे कोई भी ग्रुप हैं, सब ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस आ सके, जागरूकता आ सके और वो सही समय पर अपना आधार अपडेट कर दें। बाकी जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन का घंटा दबा सकते हैं ताकि आपको आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशंस भी मिलती रहें। जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।